Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग LNMU part third history honours का क्वेश्चन पेपर नंबर फाइव देखने वाले हैं, जो 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है answer any five questions in which question number one is compulsory. यहाँ से जो है किसी फाइव क्वेश्चंस का आंसर देना है जिसमें क्वेश्चन नंबर वन जो है यानी कि ऑब्जेक्टिव्स जितने हैं वो कंपलसरी है, यानी कि ऑब्जेक्टिव्स जो है आपको बनाना ही पड़ेगा। तो चलिए हम एक एक करके ऑब्जेक्टिव्स देख लेते हैं। और एक ऑब्जेक्टिव जो है आपका टू मार्क्स का है और टेन ऑब्जेक्टिव्स ऑब्जेक्टिव्स पूछा गया है जो टोटल आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, the ruler who lost the battle of Khanwa was. Khanwa के युद्ध में पराजित होने वाला शासक था। Options are, option number A is Maharana Pratap, option number B is Prithviraj Chauhan, option number C is Ibrahim Lodi and option number D is Rana Sanga. तो आंसर हो जाएगा इसका राणा सांगा। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव नंबर बी है, when was Deen e Ilahi established. Deen e Ilahi कब स्थापित हुआ? तो ऑप्शंस आर पंद्रह सौ इक्यासी, पंद्रह सौ बिरासी, पंद्रह सौ नब्बे और पंद्रह सौ निन्यानवे। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पंद्रह सौ बिरासी में। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, who was the founder of the Mughal empire in India. Bharat में मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो option number A is Akbar, option number B is Humayun, option number C is Babur and option number D is Jahangir. तो option number C is correct, Babur is the right answer, Babur हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was defeated in the second battle of Panipat. Panipat की दूसरी लड़ाई में कौन पराजित हुआ? तो ऑप्शन है हुमायूं, अकबर, हेमू और राणा उदय सिंह। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है इसका राइट आंसर है हेमू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the author of Deen e Ilahi, sorry who was the author of Ain e Akbari. Ain e Akbari के लेखक कौन थे? Option number A is Barni, option number B is Farishta, option number D C is Abul Fazl and option number D is Minhaj. तो ऑप्शन नंबर जो थ्री है इसका राइट आंसर है अबुल फजल। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है, which Mughal emperor prohibited the use of tobacco. किस मुगल शासक ने तंबाकू के उपयोग पर प्रतिबंध लगाया लगाया था? तो ऑप्शन है बाबर, अकबर, जहांगीर और शाहजहां। तो जहांगीर ने जो है तंबाकू के उपयोग पर प्रतिबंध लगाया था। ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा।
नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है which Mughal emperor spent his last days in prison. कौन सा मुगल शासक अपना अंतिम समय जेल में व्यतीत किया? तो ऑप्शंस है अकबर, शाहजहां, हुमायूं और बाबर। तो शाहजहां जो है अपने जीवन का अंतिम समय जेल में व्यतीत किया था, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है what was the other name of Prince Khurram. राजकुमार खुर्रम का दूसरा नाम क्या था? तो ऑप्शन है जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और ऑप्शन नंबर डी है हुमायूं। तो ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा शाहजहां। राजकुमार खुर्रम का जो दूसरा नाम है वो शाहजहां था। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है who built a new city of Din Panah near Delhi. Delhi के नज़दीक किसने दीन पनाह नाम से एक नया शहर बनाया? ऑप्शन है बाबर, अकबर, हुमायूं और जहांगीर। तो बाबर सॉरी हुमायूं हो जाएगा इसका आंसर। दिल्ली के नज़दीक जो है हुमायूं ने दीन पनाह नाम से एक नया शहर बनवाया। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव है who was Gulbadan Begum. Gulbadan Begum कौन थी? ऑप्शंस आर डांसर, नर्तकी। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका राइटर, लेखिका। नेक्स्ट ऑप्शन है सिंगर, गायिका। नेक्स्ट ऑप्शन है हीरोइन, नायिका। तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। गुलबदन बेगम जो थी वो एक लेखिका थी, वो एक राइटर थी। और यहाँ से जो है आपको टोटल नाइन क्वेश्चंस है, इसमें से किसी फोर क्वेश्चंस का आंसर देना है। तो पहला नंबर क्वेश्चन है critically examine the religious policy of Akbar. Religious policy of Akbar, Akbar की धार्मिक नीति की समीक्षात्मक परीक्षण करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड है discuss the Rajput policy of Aurangzeb. Aurangzeb की राजपूत नीति की विवेचना करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है evaluate Abul Fazl as a historian. Abul Fazl का एक इतिहासकार के रूप में मूल्यांकन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है critically examine the causes for the decline of Mughal empire. Mughal साम्राज्य के पतन के कारणों का समीक्षात्मक परीक्षण करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है write a short note on Sufi tradition in India.
भारत में सूफी परंपरा पर एक टिप्पणी लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, assess the greatness of Sher Shah as an administration. एक प्रशासक के रूप में शेरशाह की महानता का मूल्यांकन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, discuss the salient features of Shivaji's administration. Shivaji के प्रशासन की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, write a short essay on Vaishnava Bhakti tradition. Vaishnav भक्ति परंपरा पर एक संक्षिप्त निबंध लिखें। और लास्ट क्वेश्चन है, analyse the causes of the failure of Humayun. Humayun के असफलता के कारणों की समीक्षा करें। तो ऑब्जेक्टिव आपको कंपलसरी है, बनाना ही पड़ेगा और इसमें से जो है किसी चार क्वेश्चंस का आंसर देना है और हर एक क्वेश्चन जो है आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा। If you like the video do subscribe my channel. Thanks for watching.